कि लोटस आयरवदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूं उत्पल चौधरी आज हम बात करेंगे क्या डाइबेटीज के रोगियों के लिए एक्ससाइज करना सुरक्षित होता है कि इनके बीच कनक्षिन क्या है वो भी आपको बता रहा हूं तो शुरू करते हैं लेकिन उससे पहले बोलना चाहूंगा चैनल को आपने अभी तक सब्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्क्राइब कर लें बेल आइकोन की घंटी बजा दें जिससे हमारे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आपको मिलें तो आई शुरू कर रहे हैं कि इन दिनों चौत अरफा नवरात्रों की धूम है कि स्वास्त की और मुश्किल से ही कोई ध्यान दे पा रहा है मेरा ऐसा माना है कि इन दुनों स्वास्त लोग भले अपनी डाइट की और खास ध्यान ना दे लेकिन डाइबेटीज को रोगियों को अपने स्वास्त के साल लापरवय नहीं बरतनी चाहिए उन्हें अपनी डाइट पर पूरा ध्यान रखना चाहिए हालंकि जैसे डाइबेटिक मरीजों की भी कमी नहीं है जो भले इन दुनों अपनी डाइट को कंट्रोल नहीं कर पा यह ठेजिश की कैसी लोगियों के लिए एक्सराइज करना सुरंप्शित होता और से अपने तमाम लोगों से सुना हुगा कि हर वchaeक्रीफ को एक्सराइज करना चाहिए नित्र hiện की शिर्ट अबश् elders करने शेहत में सुदार होता है इमॐनिटी सोनीर होती है और मेंटल है ब इसका असर पड़ता है इसी तरह मेरा भी मानने है कि किसी तरह की medical condition से गुजर रहे लोगों को professional की सला पर mild या moderate exercise को अपनी जीवन सली का हिस्सा बनाना चाहिए हां जहां तक diabetes के मरीजों की बात है तो इस संबन में डॉक्टर से जरूर करना चाहिए निश्य तोर पर diabetes के रोगियों को अपने exercise करना चाहिए exercise करने से diabetes के रोगियों का बिलट सुगर का इस्तर संतुलित रहता है यहां तक कि स्वास्त में सुधार भी संभब है यही नहीं रेवलेर exercise करने से हार्ट हेल्थ में सुधार होता है और बिलट पेशर भी संतुलित रहता है इससे गंभीर बिमारियों का जोकी कम होता है कि diabetes के रोगियों के लिए exercise करने के फाइद है कि diabetes रोगियों को निवीत रूप से exercise करना चाहिए यह उनके लिए बहुत फाइदेबंद होता है उन्हें कई तरह के स्वास्तलाब मिलते हैं जैसे बिलेट सुगर का इस्तर संतुलित रहता है ओबर ओल फिट्नेस में सुधार होता है बजन संतुलित रहता है हार्ड डिजी इसा बनने से पहले एक्सपर्ट की सलाह लेनी चाहिए क्या आप जानते हैं कि ऐसा क्यों ऐसा इसलिए क्योंकि diabetes के मरीज को किसी भी तरह के करने से पहले कई बार सुचना और अपने हेल्ट का ध्यान रखना चाहिए कई बार ऐसा होता है कि diabetes के जो मरीज इंसुलीन पर हैं अगर वें इंटेंस एक्सराइज करते हैं तो इससे उनकी ब्लट सुगर का इस्तर तेजी से डाउन हो सकता है ऐसे में उनकी सेहत बिगड़ सकती है कुल मिलाकर कहने की बात यह है कि diabetes की रोगियों के लिए एक्सराइज करना फाइदेवन्द होता है इससे उनकी ब्लट सुगर का इस्तर बैलेंस होता है और ब्लट पेशर जैसे अन विमारे भी दूर होती है इसके बाब जूद उन्हें किसी भी तरह के एक्सराइज को अप झाल